नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। चाय पत्ती के नई फसल में आई दाम में मिल सकती है राहत। इस साल रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच चुके हैं दाम। कच्चे तेल और डॉलर में रही नरमी, रुपया छह पैसे मजबूत। फसल कम होने के कारण इस साल चाय पत्ती के दाम रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गए हैं। शहर में अलग-अलग राज्यों से आने वाली चाय पत्ती के दाम भी अलग-अलग है। अप्रैल माह से चाय पत्ती की नई फसल आ गई है, लेकिन अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है। आने वाले सप्ताह में फसल की स्थिति स्पष्ट होने की संभावना है। चाय पत्ती के व्यापारी ने बताया कि पिछले साल बागानों में चाय पत्ती का उत्पादन बहुत कम हुआ था, जिसके चलते दाम में भारी उछाल आया था। इस साल अच्छी फसल की संभावना व्यक्त की जा रही है। यदि उत्पादन बढ़ता है तो निश्चित ही चाय पत्ती के दाम में राहत मिल सकती है। उन्होंने बताया कि लॉकडाउन के कारण देश से चाय पत्ती का निर्यात भी नहीं हो रहा है, इसलिए आने वाले दिनों में दाम में राहत मिलने की प्रबल संभावना दिख रही है। थोक बाजार में प्रति किलो आसाम पीडी 300 से 350, आसाम बीओपी 320 से 370, डुअर्स पीडी दो सौ पैंसठ से दो सौ पचासी, डुअर्स बीओपी 290 से 310, नीलगिरी पीडी 180 से 200, नीलगिरी आरडी 180 से 190, रेड हाउस 250, बीओपी 255 रुपए बिक्री है। Bureau report, BCN news. अगले महीने की शुरुआत में आयकर विभाग करदाताओं के लिए एक नया ई फाइलिंग वेब पोर्टल पेश करने की तैयारी कर रहा है, जिसका इस्तेमाल आईटीआर दाखिल करने और अन्य कर संबंधी कार्यों के लिए किया जा सकेगा। मौजूदा वेब पोर्टल 1 जून से 6 जून तक बंद रहेगा।
अधिकारियों ने गुरुवार को बताया कि नया पोर्टल अधिक सुविधाजनक होगा। विभाग के सिस्टम विंग द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि पुराने पोर्टल से नए पोर्टल पर जाने का काम पूरा हो जाएगा और 7 जून तक इसे चालू कर दिया जाएगा। करदाता 1 जून 2021 से मौजूदा वेबसाइट पर लॉगिन नहीं कर सकेंगे। विभाग की ओर से नया ऑफिशियल पोर्टल बनाया जा रहा है। यह 7 जून तक तैयार होगा। इसी पर आप अपने टैक्स से जुड़े कामकाज निपटा सकते हैं। Bureau report, BCN news.
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल और डॉलर में रही नरमी से अंतर बैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया गुरुवार को 6 पैसे मजबूत हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर तिहत्तर दशमलव बारह रुपए का बिका।
पिछले कारोबारी दिवस पर भारतीय मुद्रा 13 पैसे लुढ़क कर तिहत्तर दशमलव अठारह रुपए प्रति डॉलर पर रही थी। रुपए में आज शुरू से ही तेजी रही। यह 2 पैसे की बढ़त के साथ तिहत्तर दशमलव सोलह रुपए प्रति डॉलर पर खुला।
बेहद सीमित दायरे में कारोबार करते हुए यह नीचे तिहत्तर दशमलव सत्रह रुपये प्रति डॉलर और ऊपर तिहत्तर दशमलव शून्य नौ रुपये प्रति डॉलर तक गया। अंत में गत दिवस की तुलना में छह पैसे चढ़कर तिहत्तर दशमलव बारह रुपये प्रति डॉलर पर बंद हुआ। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में दो प्रतिशत की नरमी से रुपए को बल मिला है। दुनिया की अन्य छह प्रमुख मुद्राओं के बास्केट में डॉलर सूचकांक के टूटने से भी भारतीय मुद्रा मजबूत हुई है। Bureau report, BCN news.
Corona काल में वैसे ही देश का कामकाज बुरी तरह प्रभावित हुआ है। दूसरी corona लहर के कारण देश के कई राज्यों में लॉकडाउन व अन्य पाबंदियां लगी हुई है, लेकिन लोगों की सुविधाओं के लिए बैंक चालू है। corona संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए बैंकों के शीर्ष संगठन इंडियन बैंक्स एसोसिएशन यानी आईबीए ने सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही बैंक खोलने की सलाह दी है। मालूम हो कि देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने यह नियम लागू कर दिया है। एसबीआई की शाखाओं में अब सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही काम होगा। इस दौरान केवल कैश निकासी या कैश जमा, चेक की सुविधा, ड्राफ्ट, आरटीजीएस और एनईएफटी सरकारी चालान से जुड़े काम में होंगे। अगर आप ई कॉमर्स कंपनियों के ग्राहक हैं तो आपके लिए अब शिकायत करना आसान हो जाएगा। सरकार ने शिकायतों के लिए नोडल ऑफिसर की नियुक्ति का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। यह नोटिफिकेशन 17 मई से लागू हो गया है। नोडल ऑफिसर का मतलब ये है कि सभी ई कॉमर्स कंपनियों को ग्राहकों की शिकायतों को सुलझाने के लिए एक अधिकारी की नियुक्ति करनी होगी। इसकी पूरी जानकारी और संपर्क का ब्यौरा वेबसाइट पर देना होगा।
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। चाय पत्ती के नई फसल में आई दाम में मिल सकती है राहत, इस साल रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच चुके हैं दाम। कच्चे तेल और डॉलर में रही नरमी, रुपया छह पैसे मजबूत।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।